बोलो नीप करोरी बाबा महराज कीजे, परम पूज सिद्धी मा कीजे, पवन पुत्र हनुमान कीजे दर्सकों, मैं डॉक्टर उमेश बाचपई, उपस्तित हूँ आपके समक्ष, नीप करोरी बाबा महराज की लीलाओं को कावर्णन करने के लिए, जैसा कि हमने आपसे बताया, बाबा महराज की मानो देह लीला, जिसमें तीन भाग बन चुके हैं, वो वीडियो एक तरफ चलत आपको बहुत आनंदाने वाला है, तो आज के बाबा महराज की लीला है, उसमें है कि कैसे कैचे धाम की इस्थापना होती है, और किस प्रकार से बन विवाग जमीन देता है, और किस प्रकार से ततकालीन वनमंत्री, चौधरी चरण सिंह आकर के, बाबा महराज के चरणों पर प्रणाम करते हैं आके तो सुनते हैं 1962 का समय था बाबा महराज पूरा नंद तिवारी से 20 वर्स पहले किये गए वादे के अनुसार समय पर पहुंच गए हमने बताया एक वीडियो में कि पूरा नंद तिवारी उनको पहचान नहीं पाए बाबा महराज ने उनका जूट भी पकड़ लिया खेर उनको माब भी किया और फिर पूरा नंद तिवारी के घर से बाबा महराज कहते हैं कि चलो हमें यहां पर मंदर बनाना है और यहां पर किसी जो है सादू महत्मा ने स्वामवारी बाबा ने तपस्या की थी तो पूरा नंद तिवारी ने कहा कि हाँ प्रभू सुनते तो हम भी हैं, हमारे बुजुर्ग भी बताते रहे हैं कि यहां सौंगवारी बाबा ने तपस्या की है, उनकी तपोस्तली है, तो बोले चलो दिखाओ चलके, और हमको तो यहां पे मंदर बनाना है, उनके यह रट लगी थी, तो बाबा महाराज पुना नद् थी जंगलात खड़ा था, बाबा महाराज धीरे से नदी पार करके और उस पार गए, तो वरतमान में कैची धाम में, जो हनमान जी की मूर्ती है, और उसके पीछे ठीक गुफा बनी हुई है, जहां धूनी जो है सुलगा करती है, आपने अगर दर्सन कि यह होंगे तो ठीक अनिता हम आपको कराते हैं, तो बाबा महाराज पहुँचे तो बहुत जंगलात थी, खेर धीमे से वहां से फावडा ओडा सा मगा करके, कुदाल उदाल और सफाई की गए, कुछ बाबा महाराज ने देखा कि यहां तो बहुत जंगल है, तो बाबा महाराज ने कहा कि यही पर मंदिर बनाएंगे तो बोले ऐसा है कि यह जो फूल है एक फूल उठाया और कहा जहां गिरे वहीं खुदाई कर। ऐसे करके फेका भूल यहां गिरा तो बोले पुचछान यहां खुदाई करो. पुचुचा टिवारी यहां पर राखी निकलनी चाहिए तो पुणा नंतिवारी और उनके परिवार के लोगों ने खोदना चालू किया गोल गोल तो एक से देड़ फिट खोदा होगा और वहां पर राख निकलना चालू हो गई और धूनी निकली हवन कुंड ऐसा निकला बात सिद्ध हुई अब सब गाओं वालों के मन में बड़ा कौतुहल कि ये तो बहुत पहुचे हुए संत हैं इनको कैसे पता तो बोले यहीं पर हम अपने हनुमान को बिठाएंगे और बाबा माराज ये कह करके वहां से चल दिये और एमेश्डर में बैठकर नैनीताल चले गए अगले दिन लेके आए बनिवाक के कुछ करमचारियों को दिखाया पूनानंतिवारी का पूरा परिवार अब पूनानंद से कहा कि पूनानंद अब तु मेरे साथ ही रहेगा और उनको साथ भगवान ने कर लिया कृपा है उनकी पूनानंद भी साथ लग लिये और बनिवाक के करमचारी से कहा कि देखो हमें ये जगह चाहिए और हम यहाँ पर मंदर बनाएंगे और मंद्र बनाने के लिए बनिवाग के कर्मचारी से जगए मांगी जब जगए मांगी तो बनिवाग के कर्मचारी ने कहा कि महराज जी ये जो जगए है ये बनिवाग की है पुर्णानंद ने का हमारी तो वैसे भी नहीं है अब बनिभाग की है तो इसमें हम ज़्यादा जगा आपको दे नहीं सकते हैं हमारे अधिकार छित्र में नहीं है तो इसमें आप अपनी कुटिया उठिया बना लो जो बनाना है माकिक ज्यादा जगह नहीं दे पाएंगे तो बाबा माराज ने कहा कि कौन दे पाएगा तो बोले हमारे जो मंतरी हैं वही कुछ कर सकते हैं तो बोले कौन है तेरा मंतरी तो उसने कहा कि चौदरी चरण सिंग तो बोले अच्छा चौदरी चरों सिंग बन मंत्री है ठीक है तो वो जगह देगा मंदर के लिए और ये बात कहके बाबा महाराज सभी के साथ वहां से हटे और चले गए वापस बिश्वास नहीं मानेंगे भक्तों मात्र जो है अगले दिन या उससे अगले दिन और उसके बाद कैसे क्या होता है आप समझे जरा कि बाबा महाराज तो वहां से चले गए और चौदरी चरों सिंग अगले दिन वहां पर आकर के उपस्तित होते हैं बाबा महाराज साथ में होते हैं पूरा अमला होता है और चौदरी चरण सिंग आके जैसे ही नजरों में नजरों में मिलाते हैं नत्मस तक हो जाते हैं पहले कभी नहीं मिले थे तो उन्होंने कहा कि महराज जी आदेश करिए हम क्या आपकी सेवा कर सकते हैं वहि », सेवा यहिस कर सकते हो कि हमें यहां मंदिर बनाना है। हमें जग्육ं चाहिए। बाबा महराज की बात को काटने कीária हिम्मत चौदरी चरहण सींग में नहीं थी। उन्होंने कहा U cos night Пріш रभात को आशिरवात दिया। और चौधी चरण सिंग से कहा कि जा एक दिन तु जो है भारत का प्रधानमंतरी बनेगा ये बात आशिरवाद दे दिया और चौधी चरण सिंग ने जुक करके प्रणाम किया और कहा महराज जी आप मंदिर का निर्माण कारे सुरूग राइए और जितनी भी लिखापड़ी की कारिवाई है वो तीन से चार दिन में आपके पास हम पहुँचा देंगे और एक रुपिया ली जुकर प्रतिवर्स पट्टा हम कर देंगे मंदिर के नाम और इस तरीके से बाबा महराज ने जब आशिरवाद दिया तो मित्रो आपको विश्वास नहीं होगा कि कहीं वही चौधरी चरों सिंग बाबा महराज के देहत्याक के बाद 26 दिन के लिए प्रधानमंतरी भारत के बने तो ऐसे थे हमारे बाबा महराज जो वो कहते थे वही होता था तो आप भी बाबा महराज की गाथाओं को सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेयर करें अधिक से अधिक और अगर आनंद आ रहा है तो आप कॉमेंट बॉक्स में जा करके अवस्य लिखें और अगली गाथा के लिए आप इंतजार करें और मैं अपनी इस गाथा को यहीं पर समाप्त करता हूँ, बोलो गुर्देव महराज की जैए!